Hello student, welcome to my YouTube channel study with reading. देश की आज़ादी की सतहत्तरवीं स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत। आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आज का टॉपिक है U P police constable previous year solve question. तो दोस्तों, अगर टॉपिक अच्छी लगे तो शेयर करें, सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर लें और कमेंट करके बताएं कि ये टॉपिक आपको कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के topic U P police constable previous year solve question start. Okay, पहला प्रश्न है, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किस प्रश्न का संपादन एवं प्रकाशन नहीं किया था? पहला ऑप्शन है नवज्योति, दूसरा ऑप्शन है हरिश्चंद्र चंद्रिका, तीसरा ऑप्शन है बालबोधिनी, चौथा ऑप्शन है हरिश्चंद्र मैगजीन। तो दोस्तों बताइए आपका कौन सा सही जवाब होगा? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, नवज्योति। तो दोस्तों इसका सही जवाब हो गया। अब हम अपने नेक्स्ट प्रश्न नंबर दो को देखते हैं। उत्तर प्रदेश में कितने पशु चिकित्सा पोलो क्लिनिक हैं? Option number A five, option number B three, option number C two, option number D ten. तो दोस्तों बताओ कौन सा सही जवाब है? आपके पास फाइव सेकेंड है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B three polyclinic हैं। और नेक्स्ट प्रश्न है थर्ड, उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर ताला उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? दोस्तों ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है यूपी पुलिस कांस्टेबल के, तो ऐसा ना सोचे कि ये कहीं और से हैं। आप जो है इसको देखें और जो है देखें परखें आपकी तैयारी कितनी है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, बताओ ताला उद्योग के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? ताला उद्योग के लिए ऑप्शन नंबर सी अलीगढ़ प्रसिद्ध है। अब हम अपना नेक्स्ट प्रश्न फोर देखते हैं। किस साहित्यकार का जन्म उत्तर प्रदेश राज्य के अलीगढ़ जिले के अतरौलिया में हुआ था? तो बताइए किसका अतरौलिया में जन्म हुआ था, किस साहित्यकार का? Option number A doctor Nagendra, option number B Babu Gulab Rai, option number C doctor Sampurnanand, option D Rai Krishna Das. आपने अपना जवाब दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number A doctor Nagendra. अब प्रश्न नंबर फाइव देखते हैं। देश में पशुधन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? बताइए पशुधन की दृष्टि से, करंट में नहीं पूछ रहे हैं, जब उस टाइम पे प्रीवियस ईयर सौ क्वेश्चन है ना, तो जब उस टाइम पे पूछा गया था तो उसके हिसाब से सही जवाब बताइए कौन सा सही जवाब है। ऑप्शन नंबर ए प्रथम, ऑप्शन नंबर बी द्वितीय, ऑप्शन नंबर सी तृतीय, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब बताएं। इसका सही जवाब हो जाएगा प्रथम।
तो हम अपने नेक्स्ट प्रश्न पे देखते हैं। प्रश्न नंबर छः, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस नगर में कुंभ मेला लगता है? कुंभ मेला जो बारह साल में भी लगता है और छः साल में भी अर्ध कुंभ लगता है। तो बताइए इसका कौन सा सही जवाब हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा option number A Agra, option number B Jhansi, option number C Allahabad, option number D Varanasi. तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इलाहाबाद, जो अब प्रयागराज के नाम से जाना जाता है। प्रश्न नंबर सात है, उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में थारू जनजाति निवास करती है? थारू इसको बोलते हैं कि ये दिवाली को शोक के रूप में मनाती है। तो इसका सही जवाब बताओ कौन सा है? तराई है कि पठारी है कि मैदानी है या इनमें से कोई नहीं? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या सही है? Option number A Terai. Good. अब हम अपने नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर आठ, मैथिली शरण गुप्त का जन्म उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुआ था? तो बताएं इसका कौन सा सही जवाब हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए आगरा में, ऑप्शन नंबर बी झांसी में, ऑप्शन नंबर सी इटावा में, ऑप्शन नंबर डी बनारस में, यानी वाराणसी में। तो बताइए इसका कौन सा सही जवाब हो जाएगा? बनारस या वाराणसी एक ही है, इसको काशी भी कहते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर जी, मतलब बी झांसी। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, राज्य में सर्वाधिक मक्का उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? Option number A Firozabad, B Bahraich, C Bulandnagar Bulandshahr, option number D Shravasti. तो बताइए इसका कौन सा सही जवाब हो जाएगा दोस्तों? बताओ जल्दी से, ये प्रीवियस ईयर ही है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बुलंदशहर। दोस्तों लाइक कर दें प्लीज़। नेक्स्ट प्रश्न, महादेवी वर्मा का जन्म उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुआ था? और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि बैकग्राउंड वॉलपेपर कैसा है। आज़ादी की खुशी में मैंने ऐसा वॉलपेपर लगाया जो आप सभी को भी अच्छा लगे। तो इसका सही जवाब बताओ कौन सा है? महादेवी वर्मा का जन्म उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुआ था? दोस्तों आजमगढ़ में, फर्रुखाबाद में। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फर्रुखाबाद। अब हम अपने नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। मेथा के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? मेथा के उत्पादन में कौन सा राज्य? Option number A Haryana, option number B Punjab, option number C Kerala, option number D Uttar Pradesh. तो गाइस इसका तो आपको पता ही है, जब उत्तर प्रदेश में पूछा जा रहा है, उत्तर प्रदेश के प्रश्न है तो उत्तर प्रदेश का ही होगा, है ना। तो इसको ध्यान में रखो कि अधिकतर ऐसे जवाब को हमेशा अपने ही राज्य का लगाएं।
तो प्रश्न नंबर बारह है, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी का जन्म उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुआ था? तो बताइए। Option number A Raebareli, option number B Sitapur, option number C Shahjahanpur, option number D Agra. तो बताइए इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? दोस्तों इसका सही जवाब बताएं, और अगर वीडियो अच्छी लग रही हो, बैकग्राउंड अच्छा हो तो लाइक कर दें प्लीज़। इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, रायबरेली। अब हम अपने नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर तेरह, उत्तर प्रदेश में कितने हर्बल गार्डन की स्थापना की गई है? बताइए इसका कौन सा सही जवाब हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में कितने हर्बल गार्डन की स्थापना की गई है? ऑप्शन नंबर ए ग्यारह, बी बारह, सी तेरह, डी दस। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तेरह। तो गाइस बहुत ही अच्छा जवाब दे रहे हैं आप सभी। अब हम अपने नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर चौदह, आलू को दूसरे प्रदेशों में किस नाम से बेचा जाता है? आलू को भी दूसरे प्रदेशों में किसी अन्य नाम से बेचा जाता है क्या? कोई नहीं, अब जब प्रश्न है तो जवाब देना ही पड़ेगा। तो इसका बताओ कौन सा सही जवाब हो जाएगा? ए बी सी डी, आप लोगों ने अपना तो जवाब दे ही दिया होगा। तो उत्तर प्रदेश में ताज महल प्रसिद्ध है, तो I think B option सही हो जाएगा। तो गाइज यस, इसका सही जवाब है option number B Taj brand. Next प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर फिफ्टीन, उत्तर प्रदेश का कौन सा भाग सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित होता है? तो बताओ बाढ़ कहाँ प्रभावित होता है? पूर्वी भाग में यानी कि बिहार की साइड, पश्चिमी भाग में यानी राजस्थान, हरियाणा या फिर उत्तराखंड से सटे हो हुए क्षेत्र, या बुंदेलखंड है, या मध्यवर्ती मैदान, मध्यवर्ती मतलब गंगा का मैदान जो बीच में है। नहीं, तो इसका सही जवाब हो सकता है ऑप्शन नंबर बी पश्चिमी भाग, जो राजस्थान से सटे हुए इलाके हरियाणा से, दिल्ली से हैं। अब प्रश्न नंबर सोलह, उत्तर प्रदेश में सस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या कितनी है? तो बताओ उत्तर प्रदेश में कितनी जलवायु क्षेत्र पाए जाते हैं? Option number A five, option number B seven, option number D मतलब सी नाइन, डी इलेवन। कौन सा सही है? तो आप सब बता ही दिए होंगे, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नाइन। हम अपने सत्रहवें प्रश्न को देखते हैं। उत्तर प्रदेश के सबसे सॉरी उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में शहरी वन लगाने की योजना कब शुरू की गई थी? ये तो काफ़ी ओल्ड प्रश्न है, तो आप लोगों को इसका जवाब पता हो या ना पता हो तो इसलिए इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, क्योंकि काफ़ी ओल्ड प्रश्न है और ये जो है प्रीवियस ईयर में पूछ लिया गया है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तेईस जून नाइनटीन नाइन्टी थ्री को। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में पर्यावरण के प्रति लोगों में जागरूकता लाने के लिए कौन सा तरीका अपनाया जा रहा है?
ओ सरकारी ऑप्शन, ध्यान से देखें। चित्र सचल प्रदर्शनी का निर्माण, सेमिनार का आयोजन, पर्यावरण वाहिनियों का गठन या फिर अपना सरकारी ऑप्शन। तो गाइस इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ये तो सभी का सही है, कोई है जिसका गलत हुआ हो? प्रश्न नंबर नाइनटीन, उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा स्थान चित्रकूट में नहीं है? दोस्तों सिर्फ दस प्रश्न और बचे हैं, तो अपनी स्टडी को जांचें, परखें और देखें कि आपने कितनी तैयारी की हुई है। तो बताइए इसका कौन सा सही जवाब है जो चित्रकूट में नहीं हो। बताओ ऑप्शन बी, ए या डी, सी, कुछ भी जो सही हो। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, तपोवन, जो चित्रकूट में नहीं है। प्रश्न नंबर बीस, उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला। ये तो I think मुझे नहीं लगता किसी का गलत होगा। हम्म बताओ, इसका तो सभी जानते होंगे। ए ऑप्शन रायबरेली है, बी ऑप्शन फैजाबाद है, ऑप्शन सी प्रतापगढ़ है, ऑप्शन डी इलाहाबाद। इसमें दो का नाम बदल दिया गया, फैजाबाद का नाम अयोध्या हो गया, इलाहाबाद का नाम प्रयागराज हो गया है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ कुंडा वाले राजा भैया के पास है। अब हम अपने अगले प्रश्न को देखते हैं। उपमेय को सत्य सिद्ध कर उपमान को सत्य रूप से स्थापित करने में अलंकार होता है। अरे इसकी लैंग्वेज कितनी डिफिकल्ट है, देख रहे हो। तो बताओ इसका कौन सा सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा, बताओ दोस्तों, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अपहनुतु। क्या लिखा है ऑप्शन नंबर बा मतलब प्रश्न बाईस, इनमें से कौन सी विपरीतार्थक शब्द पतझड़ का अर्थ है? बताओ इसमें से कौन सा पतझड़ का विपरीतार्थक शब्द है? बसंत, शीतल, सर्दी, विस्तार। पतझड़ अगर है तो उसका उल्टा क्या हो जाएगा? पतझड़, खुशी, गम। बताओ बताओ क्या हो जाएगा? बसंत। गुड। अब हम अपने नेक्स्ट प्रश्न को देख रहे हैं। प्रश्न नंबर तेईस, गाल बजाना का अर्थ है। गाल बजाना, गाल बजाना होता है कि ढोल बजाना होता है? कोई नहीं, अब प्रश्न पूछा गया है, ये होगा कोई मुहावरे टाइप का प्रश्न है, ये मुहावरा ही होगा। तो ए पिटाई करना, बी गाली देना, सी डींग हाँकना या डी क्रोधित होना। ऑफकोर्स ये डींग हाँकना ही होगा। गाल बजाना आपसे याद कर लो, किसी को मत बोलना डींग बोल रहे हो।
प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर, आप कौन सा सर्वनाम है? आप में बताइए कौन सा सर्वनाम है? निश्चयवाचक है, अनिश्चयवाचक है या निजवाचक है या इनमें से कोई नहीं। जैसे बोलते नहीं है कि मैं यह काम अपने आप कर लूँगा या मैं अपने कपड़े खुद से धो लूँगा, तो खुद से हो या आप से हो तो इसका क्या हो जाएगा, मतलब निश्चय ही ना, मतलब तो इसका हो जाएगा निश्चयवाचक। तो प्रश्न नंबर पच्चीस, चा वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? चा का उच्चारण स्थान क्या है? कंठ, तालु, मूर्धा, दंत। बताओ इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका ट्रिक होता है याद करने का, बहुत ही इजी होता है, हम आपको बहुत ही जल्द बता देंगे थ्योरी की क्लासेस में। तो अभी आप बताइए इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर बी है सही जवाब। अब हम अपने नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर छब्बीस, विशेषण के कितने भेद होते हैं? विशेषण विशेषण काउंट करो कितने वर्ड्स हैं इसमें, कितने अक्षर हैं विशेषण में, तो सोच के बता दो, अब काउंट तो कर ही सकते हो ना, कितने अक्षर है इसमें? तीन हैं, चार हैं, दो हैं या पाँच हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। विशेषण में चार अक्षर हैं, तो ऐसे याद कर सकते हो। अब प्रश्न नंबर सत्ताईस देखते हैं। मधुशाला, ये तो बहुत ही अच्छी कविता है और किसकी कविता है? उनके बेटे इस समय आप देख ही रहे हो, फिल्म इंडस्ट्री में हैं। तो दोस्तों इसका सही जवाब आप बताएं कि मधुशाला किसकी रचना है। आप सबको पता ही चल गया होगा, बच्चन साहब यानी Harivansh Rai Bachchan. Option number B सही है। अब हमारे पास तीन प्रश्न बचे हुए हैं। प्रश्न नंबर अट्ठाईस, निम्नलिखित में से आग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो बताओ इसमें से आग का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? ओह, ये तो काफ़ी अच्छे ऑप्शन हैं। बिगपत, विपथगा, विभावसु, वायुसखा या हुतासन। तो इसका सही जवाब बताओ कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा विपथगा। इसका सही जवाब विपथगा है। तो हम अपने सेकंड लास्ट प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर उनतीस, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या है। ये भी प्रश्न आया था, ध्यान से देख लीजिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ डिफिकल्ट ही प्रश्न आते हैं, इजी प्रश्न भी आते हैं, नहीं तो पता लगे कोई मेरिट लिस्ट में ही ना हो। तो बताओ इसका कौन सा सही जवाब हो जाएगा? ऑप्शन ए आठ, ऑप्शन बी नौ, सी ग्यारह, डी इनमें से कोई नहीं। इसका तो सभी को पता होगा कि ग्यारह स्वर होते हैं। लास्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर थर्टीन, इस किसकी प्रज्ञा संज्ञा नहीं होती?
ये तो कठिन प्रश्न है। ओकारांत द्विवचन, उकारांत द्विवचन, इकारांत द्विवचन या डी एकारांत द्विवचन। बताओ इसका कौन सा सही जवाब हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, ओकारांत द्विवचन। तो हमने प्रीवियस ईयर यूपी पुलिस का देख लिया और वीडियो देखने के लिए thank you. और आप सबसे निवेदन है प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट करके बताएं वीडियो अच्छी बनी है या कैसा है। और नेक्स्ट प्रश्न हम फिर जल्दी लेके आएंगे। जय हिंद, जय भारत।